Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में देखिए हम इस तरह के बूट बनाने वाले हैं। बहुत ही खूबसूरत से ये बूट हैं, आप इजीली कान्हा जी को बनाइए और पहनाइए। ये 6 नंबर के कान्हा को मैंने पहनाया हुआ है। ये सभी कान्हा जी लोग सेल होने के लिए आते हैं, इसलिए मैं यहाँ इसे ऐसे टेबल पर बैठा देती हूँ, इनकी मैं पूजा नहीं करती। ये देखें, ये 5 नंबर के कान्हा है, सेम बूट आप 5 नंबर को भी पहना सकते हैं। देखिए 5 नंबर को पहना के दिखा दिया, 6 नंबर से निकाला और 5 नंबर को आपको पहना के दिखा दिया। बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से आप इसे बनाइए और पहनाइए। इसके पहले मैंने वीडियो अपलोड की है जिसमें मैंने आपको ये देखें छोटे साइज़ के बूट बताए हुए हैं और आप 0 साइज़ से लेके 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर, 4 नंबर तक पहना सकते हैं इन सभी बूटों को। और ये वाला तो मैंने आपको 5-6 नंबर बताया ही है। उस वीडियो में मैंने आपको सभी साइज़ के कान्हा जी को पहना के दिखाया है, तो वो वीडियो जरूर चेक करिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया है। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो मुझे वहाँ पर फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है amritifashionvilla 50, फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया हुआ है। ये देखिए मैंने यहाँ पे ये ऊन लिया हुआ है और साथ में अपनी ये क्रोशिया हुक ली हुई है। 2 mm में है, बहुत मोटा हमारा ऊन नहीं है, इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसे इस तरह से एक लूप बनाएंगे। बनाने के बाद हमें इसमें अपने हुक को डालना है। डालने के बाद हम टाइट करेंगे और टाइट करने के बाद हम यहाँ पे इस तरह से बनाएंगे चेन। ये देखें, 1, ये 2, 3, 4, 5, 6। हमने यहाँ पे 6 चेन बनाई है। अब हम क्या करेंगे, ये देखें, ये हमारी जो पहली चेन हमारे हुक में है इसे हमें छोड़ना है और इसके बाद वाली भी चेन छोड़ना है और ये जो तीसरी चेन है इसी में हमें हाफ डबल क्रोशिया बुननी है। इस तरह से करना है। और यहाँ हमने चेन में डाला, ऊन को निकाला। अब देखें 3 फंदे हैं, इस तरह से तीनों फंदों को एक साथ उतार दिया। हमने यहाँ पे एक हाफ डबल क्रोशिया बना ली। फिर हमने इस तरह से किया, हम अगली चेन में डालेंगे, ये हमने डाला, यहाँ से ऊन को निकाल लिया, 3 फंदे हैं, तीनों को एक साथ उतार दिया। फिर हमने इस तरह से किया, यहाँ पे हमने नेक्स्ट चेन में डाला, हमने 2 बार हाफ डबल क्रोशिया बना ली है, ये हमारी तीसरी हाफ डबल क्रोशिया हो गई। फिर हमने इस तरह से किया, अगली चेन में डाला और यहाँ से हमने इस तरह से निकाल लिया। हमने यहाँ पे 4 बार हाफ डबल क्रोशिया बना ली। अब हमारी ये लास्ट जो चेन बची है इसमें हमें डबल क्रोशिया बनानी है 5 बार। देखें ये इस तरह से करेंगे, ये लास्ट वाली चेन में हमने डाला, डालने के बाद उनको इस तरह से निकाला। अब 3 फंदे हैं तो 2 फंदे को एक बार और 2 फंदे को एक बार इस तरह से निकालेंगे। फिर हमने इस तरह से किया और यहाँ पे हमने सेम चेन में डाला। अभी हमारी एक डबल क्रोशिया बनी है, ये हमारी दूसरी डबल क्रोशिया हो गई। और फिर हमने इस तरह से करके यहीं सेम जगह डाल के ये अपनी तीसरी डबल क्रोशिया बना दी।
फिर हमने इस तरह से किया, सेम जगह डाल के ये हमने चौथी डबल क्रोशिया बना ली। और फिर इस तरह से करना है, सेम जगह डाल के हमने पांचवी डबल क्रोशिया बना ली। टोटल हमने 5 डबल क्रोशिया एक ही चेन में बनाई है, जो हमारी लास्ट वाली थी। और ये देखिए ये जो ऊन है इसे हम यहीं पे ऐसे फंसाते चलेंगे। अब हमें फिर से इस तरह से करना है और यहाँ हम नेक्स्ट चेन में डालेंगे। हमने फंदे को निकाला, 3 फंदे हैं, हमने यहाँ पे तीनों को एक साथ उतार देना। ये हमने हाफ डबल क्रोशिया बनाई। फिर हमने इस तरह से किया, अगली चेन में डालना है, फंदे को निकाला, 3 फंदे हैं, तीनों को एक साथ उतार दिया। फिर हमने इस तरह से किया, यहाँ पे नेक्स्ट चेन में डाला, हमारी देखिए ये 3 हाफ डबल क्रोशिया हो गई। और फिर हमने इस तरह से किया, नेक्स्ट चेन में हमारी टोटल 4 हाफ डबल क्रोशिया इस साइड भी हो गई। ये हमने बना ली। अब हम क्या करेंगे, इसे ज्वाइंट कर देंगे यहीं पे। ये इस तरह से हमें ऊन को निकाला और इसी ऊन को यहाँ से भी निकाल देना है। ये देखिए ये जो नीचे का हमारा बेस होता है वो हमारा रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं ये नीचे की साइड पतला है और हमारा ऊपर की साइड चौड़ा है। जैसा हमारा बेस होता है वैसे ही हो गया है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे अब डबल क्रोशिया बुननी है। तो इस तरह से हमने 1 और 2, 2 चेन बनाई और यहाँ सभी चेन में हम एक एक बार अपनी डबल क्रोशिया बुनेंगे और कोई चेंज नहीं रहेगा। नॉर्मल आपको एक एक बार सभी चेन में डबल क्रोशिया बुनते चले जाना। और ये देखिए ये ऊन मैंने ऐसे साथ साथ ही रखा है, इससे यहीं पे ये हमारा हाइड होता चला जाएगा। आपको इस चीज़ का ध्यान देना है कि आप किसी भी एक चेन में 2 बार हाफ डबल क्रोशिया ना बुने, आपको एक एक बार ही सभी चेन में बुनते चले जाना है। बहुत ही खूबसूरत सा आपका ये रेडी होगा और ईजिली आप अपने कान्हा जी को इसे पहना पाएंगे। ये देखिए इस तरह से करके मैं इसे पूरा बुन लूँगी। ये ऐसे सभी चेन में सिर्फ एक एक बार। आप चाहे तो गिन सकते हैं। 4 हमने एक साइड हाफ डबल क्रोशिया बनाई थी, 4 एक साइड, तो 4 4 8 हो गया और बीच में हमारी 5 बनी है तो हमारा 8 5 13 हो गया। मीन्स यहाँ पे टोटल 13 डबल क्रोशिया आ जाएगी हमारी। तो इस तरह से आप करके इसे गिन भी सकते हैं। ये ऐसे करके मैंने बुन दिया सभी चेन में सिर्फ एक एक बार। ये हमारी लास्ट वाली चेन है, इसमें भी एक बार बुन देते हैं। ये हमने बुन दिया और यहाँ से हमने डालना है हुक को, ऊन को निकालना है और जॉइंट कर देना है। ये देखिए इस तरह से हमारा इतना हो गया है। अब हम क्या करेंगे, हमने यहाँ पे देखें इस तरह से 1 और 2, 2 चेन बनाई और अब हमें यहाँ सभी चेन में एक एक बार हाफ डबल क्रोशिया बनानी है। 3 फंदे हैं, तीनों को एक साथ उतार देना है। फिर अगली चेन में डाला, 3 फंदे हैं, तीनों को एक साथ उतार दिया। फिर हमने इस तरह से किया, अगली चेन में डाला, 3 फंदे हैं, तीनों को एक साथ उतार दिया। ये ऐसे करके बहुत इजी है। अगर आप बिगनर हैं तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बहुत आसानी से आप बना लेंगे। ये ऐसे करके इस तरह से मैं सभी चेन में एक एक बार बुन दूंगी। और अगर आपको क्रोशिया चलाना नहीं आता है तो मैंने क्रोशिया चलाना बताया हुआ है, आप वहाँ से सीख सकते हैं कि आप किस तरह से क्रोशिया हुक यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपको इतना पतला ऊन नहीं मिल पा रहा है, ये थोड़ा सा पतला है, अगर आपको नहीं मिल पा रहा है तो आप थोड़े से मोटे ऊन से भी बना सकते हैं। थोड़ा पतला रहता है तो बहुत अच्छी सी फिनिशिंग आती है, देख के हमारा और वो छोटा छोटा ही लगता है। तो अगर मिल पाए तो बहुत अच्छा है, नहीं मिल पाए तो आप ऊन यूज़ कर सकते हैं। वैसे भी हम अपने ड्रेस के अकॉर्डिंग उन कान्हा जी को बूट पहनाते हैं, तो जिस ड्रेस से आप बनाइए उससे बूट बना सकते हैं। अब हम इसे यहाँ पे ज्वाइंट कर लेंगे। इस तरह से किया, ऊन को निकाला और यहाँ से भी निकाल दिया। अब हमने नॉट लगा के कट कर देना है। ये हमारा रेडी हो गया है। अब बस इसे हमें सिलना है। तो सिलने के लिए हम इसे हुक की हेल्प से ही सिल देंगे। ये देखिए, यहाँ से एक चेन ये, एक चेन ये, दो चेन, फिर दो चार, एक इधर की और एक उधर की, और तीन चेन से आपको स्टार्ट करना है। ये देखिए, यहाँ से 1 2 3, यहीं से स्टार्ट करूंगी तो देखिए एक इसमें डाल दिया और एक इधर वाली चेन में हमें हुक को डाल देना है। ये हमारी दो चेन में हमने हुक को डाल लिया आगे और पीछे दोनों, तभी तो आपका ये स्टिच होगा। आप चाहें यहाँ पे तो सुई धागे से भी सिलाई लगा सकते हैं और आप चाहें तो इसी तरह से आप भी सिंगल क्रोशिया बना सकते हैं। ये ऐसे मैं आगे पीछे की दोनों चेन में डाल के और सिंगल क्रोशिया बुन दूंगी इस तरह से। बहुत इजी है, बहुत ही ज़्यादा। ये देखिए मैंने बुन दिया। बुनने के बाद यहाँ पे हमने एक चेन बनाई, लंबा किया और कट कर देंगे। ये हमने कट कर दिया। ये देखें, अब यहाँ पे हम इसे इस तरह से नॉट लगा लेंगे। ये हमने नॉट लगा दी और नॉट लगाने के बाद हल्का सा लंबा रख के ही कट करना है, एकदम पास से नहीं कट करना है। ये हमने कट कर दिया। और इधर ये जो ऊन पीछे से हमारा निकला हुआ है, ये हमारी पीछे की साइड है, तो जो पीछे से हमारा निकला हुआ है उसे हम इस तरह से करके यहीं से निकाल लेंगे। ये ऐसे आपको एकदम पास से उनको नहीं कट करना है। अगर आप पास से कट करेंगे तो फिर आपका वही बुनाई जो है वो खुलने लगेगा। तो हमें लॉन्ग टर्म वाली चीज़ें चाहिए, शॉर्ट टर्म नहीं। ये हमारा इस तरह से हो गया है। अब हम इसे सीधा कर लेंगे। ये देखें, ये मैंने इस तरह से इसे सीधा कर दिया। यहाँ से ये हुक डाल के ही इसे पूरा सीधा कर लीजिए। ये हो गया। अब मैं इस पे ऊपर से थोड़ा सा बॉर्डर बुन देती हूँ।
बॉर्डर के लिए मैंने यहाँ पे ये येलो कलर में ऊन ले लिया है। किसी भी साइड से आप स्टार्ट कर सकते हैं। तो चलिए हम बैक साइड से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे इस तरह से हुक को डालना है। ये हमने ऊन को निकाला, निकालने के बाद हमने यहाँ पे 1 और 2, दो चेन बनाई। दो चेन बनाने के बाद सेम जगह डालना है और ये 3 फंदे हैं, तीनों को एक साथ उतारना है। हाफ डबल क्रोशिया बना ली। फिर अब हम अगली चेन में डालेंगे, 3 फंदे हैं, तीनों को एक साथ उतार दिया। फिर वही चीज़ अगले चेन में डालना है, 3 फंदे हैं, तीनों को एक साथ उतार दिया। और यहाँ से जो हमारा ऊन वाला है इसे देखिए मैं इसी में ऐसे लिए बुनते चली जा रही हूँ, तो ये इसी में हाइड हो जाएगा क्योंकि मैं कभी नॉट लगा के नहीं ज्वाइंट करती हूँ ऊन को, इसी तरह से ज्वाइंट करती हूँ। इसी में बुन दिया। अगर आपसे कभी मान लीजिए गलत भी हो जाता है तो आपको खोलने में भी ईजी रहेगा। ये इस तरह से हम इसे बुन देंगे। ये देखिए सभी में हमें एक एक बार हाफ डबल क्रोशिया बनानी है सभी चेन में, तो ये आपका ऊपर से भी आ जाएगा। और अगर आप यहाँ पे कान्हा जी को येलो कलर की पजामी पहना रहे हैं तो ये पजामी के साथ उसी में हाइड भी हो जाता है और पूरा ढका भी रहता है, कान्हा जी को ठंड नहीं लगती है। ये इस तरह से मैंने निकाल दिया। मैंने कहीं भी वीडियो कट नहीं की है, ना ही स्किप की है, सभी चीज़ आपके साथ डिटेल में शेयर की है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब करिए। अब देखिए यहाँ से हम इसे ज्वाइंट करेंगे। ज्वाइंट करने के बाद हमने एक नॉट लगाई, नॉट लगाने के बाद लंबा किया और कट कर देंगे। बस कट करने के बाद ऊन को खींच लीजिए और खींचने के बाद ये देखिए इस तरह से ये हमारा बूट रेडी हो गया। आप चाहें तो इसी को ऐसे लंबा करते जाएं और इसी में आप पजामे भी बना सकते हैं, तो टोटली आपके ऊपर है। अब हम इसे इस तरह से यहाँ पे ऊन को थोड़ा सा लंबा करके और तब कट करेंगे। ये हमारा हो गया। अब हम इसे कट कर सकते हैं। ये देखिए अब मैं बूट ये 5 नंबर के कान्हा को पहना के दिखा देती हूँ। ये देखें कितने अच्छे से फिट आ गया 5 नंबर को, बहुत अच्छे से। यहाँ से जो भी धागा वगैरह निकला हो उसे आप कट कर सकते हैं। और ये सभी कान्हा जी लोग सेल होने के लिए आते हैं। आप लोग बहुत कुछ लोग <laughs> गंदे गंदे कमेंट करते हैं, क्या पैसे करती हैं, वैसे करती हैं, ऐसी हैं वैसी हैं। तो इस सब से बचने के लिए मैं आपको डिटेल में बता देती हूँ हर चीज़। यही रहे देखिए 6 नंबर एक आना भी, तो ये सेम बूट आप 6 नंबर को भी पहना सकते हैं। देखिए इस तरह से लेना है। अगर मैं इनकी पूजा करती तो मैं ऐसे ठंड में इन्हें इतना बिना कपड़े के रखती ही नहीं। ये देखिए ये 6 नंबर को भी आ जा रही है। तो इस तरह से आप 6 नंबर के लिए भी इसे बना सकते हैं। चलिए मैं दूसरे पैर का भी बना लेती हूँ, फिर दोनों आपको पहना के दिखा देती हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे जो दोनों बूट है मैंने 6 नंबर के कान्हा को पहना दिया है। वीडियो के स्टार्टिंग में आपको 5 नंबर को भी पहना के दिखा दिया है। तो सिंपल और आसान तरीके से आप बनाइए और अपने कान्हा जी लोग को पहनाइए। बहुत ही आसान होता है इसे बनाना। तो I hope video आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। और अगर आपने वीडियो स्टार्टिंग में स्किप कर दिया है तो आप जाके चेक कर सकते हैं कि हमने इसे किस तरह से पहनाया हुआ है। और बाकी साइजेस में मैंने आपको पहले बताया है, उन सभी वीडियो का लिंक मैं आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देती हूँ। आप चेक कर लीजिएगा कि आप और सभी साइजेस में कैसे बना सकते हैं। I hope video आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। और हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।